Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today computer. आज हम लोग computer जानेंगे। computer के मॉक टेस्ट हैं। आपको तो पता है कि एनवीएस का जो एग्ज़ाम डेट है वह जारी हो चुका है। उसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर प्रैक्टिस करते हैं तो टेन मार्क्स का computer आता है, वहाँ आप अच्छा मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चंस होगा ये ना केवल केवीएस के लिए, इसके साथ साथ एनवीएस, इसके साथ साथ यूजीसी नेट, इसके साथ साथ एसएससी, बैंकिंग, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। आप पूरा पूरा वीडियो देखें और अपना मूल्यांकन करें कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आप सॉल्व करें पहले क्वेश्चन को। मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन के लिए प्रयोग होने वाला उपकरण है A pointer, B connector, C demote और डी मॉडम। देखिए यहाँ असेंडिंग ऑर्डर में आप सजा लेंगे। पहले नंबर ये होगा, बी नंबर में ये होगा, सी नंबर में ये होगा और डी नंबर में ये होगा। आप बताइए इसका सही उत्तर क्या है? मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन के प्रयोग के लिए होने वाला उपकरण इनमें से कौन सा है? ओके, आप इसका उत्तर दें। Okay, its answer is D modem. इसका जो उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? डी, यानी मॉडम हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन को आप जाने, वाईफाई का पूरा नाम है A wireless flexibility, B wireless fidelity, C wired wired features, D उपरोक्त सभी। आप सेकंड नंबर का उत्तर दें। आपको बतानी है वाईफाई का पूरा नाम क्या है। Okay, its answer is B wireless fidelity. WiFi का पूरा नाम क्या है? Wireless fidelity. Okay, come to the third number question. URL क्या है? ए नंबर में एक computer software program, B number में एक प्रकार का प्रोग्रामिंग ऑब्जेक्ट, सी नंबर में हार्डवेयर का भाग और डी नंबर में किसी भी डॉक्यूमेंट या पेज का डब्ल्यू डब्ल्यू पर एड्रेस। देखिए मैंने प्लेलिस्ट में computer की बहुत सी वीडियो डाली है जिसमें बहुत से वीडियो मॉक टेस्ट है, बहुत से जो वीडियो हैं वो वन लाइनर क्वेश्चन है। आप उसे बार बार देखें ताकि आपको वह आत्मसात हो जाए और आप अच्छा नंबर सिक्योर कर सके एग्जाम में अपने। तो आप थर्ड नंबर का उत्तर दें। इसका यूआरएल के बारे में पूछा गया आपसे। Okay, its answer is D. देखिए इसका उत्तर हो जाएगा डी, किसी भी डॉक्यूमेंट या पेज का डब्ल्यू डब्ल्यू पर address. Come to the four number question. किसी भी शैक्षणिक संस्थान को समान रूप से दर्शाने के लिए निम्न में से कौन सा डोमेन नेम प्रयुक्त होता है? A यहाँ फुल स्टॉप यानी कह सकते हो ओ आर जी, बी में एम आई एल, सी में इन, डी में एडू, ई डी यू। आप बताएं फोर नंबर का सही उत्तर क्या होगा। आपसे पूछा जा रहा है डोमेन नेम इसको कहते हैं शैक्षणिक संस्थान के लिए। Okay, its answer is D, इसका हो जाएगा ई डी यू, यानी शैक्षणिक संस्थान एजुकेशन के लिए डोमेन नेम जो होता है वो होता है एजुकेशन। अब अगले क्वेश्चन को जान लें। निम्नलिखित में से कौन सा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रत्येक computer के लिए मानक सेट करता है जो कि वेब आधारित सूचनाओं को एक्सेस करती है? A X M L, B D M L, C S T T P और डी एस टी एम एल। आप इसका उत्तर दें, इसका फिफ्थ नंबर का सही उत्तर क्या होगा? Okay okay, its answer is C, इसका उत्तर हो जाएगा एस टी टी पी। यानी कौन सा, आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन, कौन सा कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल प्रत्येक computer के लिए मानक सेट करता है जबकि वेब आधारित सूचनाओं को एक्सेस करता हुआ है एस टी टी पी। ओके, अब सिक्स नंबर क्वेश्चन को जानें। ईमेल एड्रेस में दो भाग होते हैं, पहला भाग यूजर नेम होता है जो दूसरे भाग से एट द रेट के द्वारा अलग रहता है, तो इसमें दूसरा भाग होता है password, B mail provider, C domain name, D website का नाम। अब बताएं, ईमेल एड्रेस के दो भाग होते हैं, पहला भाग में यूजर नेम होता है और दूसरे भाग में एट द रेट द्वारा अलग रहता है, तो इसमें दूसरा भाग होता है। आपको सिक्स नंबर का उत्तर देना है। Okay, its answer is C, इसका अर्थ हो जाएगा डोमेन नेम। यानी ईमेल एड्रेस पे दो भाग हो गए, पहला भाग तो यूजर्स नेम हो गया, आप जानकारी ले लिए, दूसरा भाग में एट द रेट हो, हो गया, तो इस पे दूसरा भाग जो होता है डोमेन नेम होता है। Come to the seven number question, किसी भी वेबसाइट या वेब पेज को इंटरनेट पर पब्लिक से उपलब्ध कराने को कहते हैं। A web surfing, B googling, C web hosting, D searching. अब बताएं, आप ये भी बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आप इसका उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में दें। आप सेवन नंबर का उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is C web hosting. Come to the eight number, वह गोपनीय कोड जो किसी प्रोग्राम को एक्सेस करने की अनुमति प्रदान करता हुआ है। A user name, B web page, C wireless, D password. अब बताएं, वह गोपनीय कोड जो किसी भी प्रोग्राम को एक्सेस करने की अनुमति प्रदान करता है वह क्या है? आप इसका उत्तर दें।
Okay, its answer is D, password. देखिए, वह गोपनीय कोड जो किसी प्रोग्राम को एक्सेस करने की अनुमति प्रदान करता है वह है पासवर्ड। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन को जान लें, नाइन नंबर क्वेश्चन को। वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम है जो वेब पर विशिष्ट को पहचानने के लिए काम में आता है। Link, B web page, C website, D web browser. अब नाइन नंबर का उत्तर दें। वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम है जो वेब पर विशिष्ट को पहचानने में काम में आता है। अब इसका उत्तर दें, क्या होगा नाइन नंबर का? Okay, its answer is link. यानी वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम है जो वेब पर विशिष्ट को पहचानने के लिए काम आता है, वह है link. Come to the ten number question. किसी वेबसाइट के पहले प्रदर्शित होने वाले पेज को कहते हैं। A first page, B initial page, C home page, D main page. अब टेन नंबर का उत्तर दें। आपसे पूछा जा रहा है किसी वेबसाइट के पहले प्रदर्शित होने वाले पेज को क्या कहते हैं। अब टेन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C, इसे कहते हैं होम पेज। यानी आप किसी वेबसाइट के पहले जो डिस्प्ले होता है उसे हम क्या कहते हैं? होम पेज कहते हैं। Come to the eleven number question. Google, Yahoo, MSN, Netscape और नेविगेटर इत्यादि वेबसाइट है। A virus, B hot bots, C user के नाम और डी सर्च इंजन। आप इसका उत्तर दें। आप सभी वेबसाइट से भली-भांति परिचित हैं। आप इलेवन नंबर का उत्तर दें। इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is D, search engine. ये क्या है? सभी सर्च इंजन है। Come to the twelve number. इसके माध्यम से आप ईमेल कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, वह है A forum, B webmail internet, C message board, D weblog. अब बताएं किसके माध्यम से आप ईमेल कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं, वो क्या है? आप ट्वेल्व नंबर का उत्तर दें। इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is B, webmail internet. Okay, आपने ट्वेल्व क्वेश्चन कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।